बच्चों को देना चाहते हैं अगर आप हेल्दी नाश्ता जिसमें हो बहुत सारे वेजिटेबल, बहुत ज़्यादा टेस्टी के साथ हेल्दी हो, या फिर आप संडे को देर से उठे और आप चाहते हैं इंस्टेंट नाश्ता, तो इस बहुत ही टेस्टी हेल्दी चीले की रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं। बहुत सारे वेजिटेबल है, कम ऑयल में बनता है, इंस्टेंट सी रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो इसके लिए ना आपको यहाँ पर लेना है एक बोल, इसमें आपको डालना है एक कप सूजी। हर किसी के घर में सूजी मिल जाता है। तो यहाँ पर मैंने एक बोल लिया है, इससे हम सारा मेजरमेंट करने वाले हैं। सूजी आप कोई मोटा या पतला ले सकते हैं। इसी बोल से हम डालेंगे इसमें कर्ड यानी कि दही। तो हाफ बोल आपको यहाँ पे कर्ड डालना है, जितना आप सूजी ले उसका आधा आपको यहाँ पे दही लेना है। अब मैंने यहाँ पे लिया है थ्री फोर्थ बोल वाटर, यानी एक कटोरी से मैंने कम लिया है। और यहाँ पे हम सारा पानी यहाँ पे डाल देंगे। अब आप इन चीज़ों को ना आपको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो आप इसे विस्कर की हेल्प से ऐसे मिक्स करते रहिए, या फिर आप इसे चम्मच से भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से ये मिक्स हो गया है। तो अब हम इसे रख देंगे थर्टी मिनट के लिए रेस्ट के लिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप पंद्रह मिनट के लिए भी इसे रख सकते हैं, ताकि जो सूजी है आसानी से फूल जाए। तो मैंने इसे तीस मिनट के लिए रखा है, ये फूल गया है। तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है फूलने के बाद। तो इसमें हम डालेंगे पानी। तो मैंने फिर से थ्री फोर्थ कटोरी ही पानी लिया, इसमें से मैंने थोड़ा यहाँ पर ऐड किया है, इसे हम मिक्स कर लेंगे। फिर से हम थोड़ा यहाँ पे गाढ़ा लग रहा था, मैंने थोड़ा सा और पानी डाल दिया है और इसको मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे मेरी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सूजी की अच्छी लग रही है, तो मैं यहाँ पे और पानी नहीं डाल रही हूँ। थ्री फोर्थ कटोरी में से ना इतना सा बच गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे वेजिटेबल्स। तो मैंने लिया है यहाँ पे शिमला मिर्च को बारीक चॉप करके, प्याज, बीन्स, पत्ता गोभी, यहाँ टमाटर लिया है, थोड़ा सा धनिया लिया है। जो भी आपके पास वेजिटेबल्स हो आप यहाँ पे ले सकते हैं। आप यहाँ पे कॉलीफ्लावर यानी आपके पास फूल गोभी है तो आप वो भी चॉप करके डाल सकते हैं। आपके पास गाजर है तो गाजर को ग्रेट करके डाल सकते हैं। अगर कुछ भी नहीं है तो प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, ये अगर दो तीन चीज़ें हैं तो वो भी आप डाल के बना सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे डाल दिया हरा धनिया और थोड़ा सा मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ग्रीन चिली। दो हरी मिर्च को मैंने काट के डाला है। थोड़ा सा आप डाल दीजिए अदरक बारीक चॉप करके या ग्रेट करके। नमक आप डाल दीजिए स्वाद के अनुसार, जितना आपको पसंद हो, बहुत ज़्यादा आप ना डालें। थोड़ी सी आपको डालनी है हल्दी, इसकी क्वांटिटी इससे ज़्यादा आप ना करें। आधा चम्मच में डालो धनिया का पाउडर, जिससे चीला जो है ना वो चटपटा सा बने। अब मैं ऐड करूँ यहाँ पे चिली फ्लेक्स, एक चम्मच से कम डाल रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप रेड चिली पाउडर डाल सकते हैं, अपने टेस्ट के अनुसार यहाँ पे डाल दीजिए, क्योंकि हमने यहाँ पे हरी मिर्च का भी यूज किया है। थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ यहाँ पे बेकिंग सोडा, बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपके पास इसे स्किप करना चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इससे सूजी थोड़ा अच्छे से फूल जाती है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे अजवाइन का दाना डाल रही हूँ, मुझे अच्छा लगता है। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को आपको यहाँ पे अच्छे तरह से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हमने जब वेजिटेबल डाले हैं ना तो ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। तो जो पानी हमने थ्री फोर्थ बोल से बचाया था ना, उसमें से मैंने थोड़ा सा पानी यहाँ पे डाल दिया है और इसे मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हमने दो बार थ्री फोर्थ कप पानी का यूज किया है और बैटर जो हमारा सूजी का चीला बनने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो अब आपको क्या करना है, कोई भी पैन ले लेना। आप तवे पे भी इसे बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक पैन लिया है, हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लिया है। तवा आपका अच्छे से गर्म होना चाहिए। जब आप यहाँ पे चीला को डालें ना तो एक बार बैटर को आप मिक्स कर लीजिए, तब आप यहाँ पे ऐसे डाल दीजिए। बहुत ज़्यादा पतला करेंगे तो ये पूरा फैल जाएगा। ये कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट है। और यहाँ पे ना आप इससे बड़े भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे छोटे छोटे तीन चीले यहाँ पे रख दिए हैं। यहाँ पे हम कुछ देर के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। ऊपर से सूख गया है, यानी हल्का सा ये पक गया है। तो अब हम इसके चारों तरफ थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप कम ऑयल में बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑयल को आप स्किप कर सकते हैं। जब ये हल्का सा पक जाए नीचे से तब आप इसे बहुत ही केयरफुली टर्न कर लीजिए। गैस की फ्लेम को यहाँ पे आप लो मीडियम रखें, हाई बिल्कुल करके ना पकाएं, नहीं तो चीला जल जाएगा और अच्छा बनेगा भी नहीं। तो यहाँ पे मैं लो फ्लेम पे इसे पका रही हूँ। दोनों साइड आपको ना बार बार टर्न करते हुए इसे अच्छी तरह से सेक लेना है जब तक ये दोनों साइड से बहुत ही अच्छे से पक ना जाए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा दबा दिया है। कुछ देर के बाद ऐसे हम फिर से टर्न कर लेंगे। इसे आपको थोड़ी थोड़ी देर पर टर्न करते रहना है। तो हमारा चीला दोनों साइड से बहुत ही अच्छे से पक गया है। इसका कलर आप देख सकते हैं बहुत प्यारा आया है, बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है। तो अब हम इस चीले को निकालेंगे। बहुत ही झटपट तैयार हो जाती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। बच्चों को आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं, क्योंकि बच्चे ऐसे तो वेजिटेबल खाते नहीं है, लेकिन जब आप इस तरीके से बना के देंगे ना उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो मैंने यहाँ पे सारे चीले को बना के रेडी कर लिया है। एक बार आप तीन से चार चीला आराम से बना सकते हैं। और इसे मैंने सर्व किया है ग्रीन चटनी के साथ। आप बच्चों को टोमेटो केचप के साथ दे सकते हैं या चाय के साथ दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस ईजी से चीले की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर पसंद आए
तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you, bye bye.